दोस्तो आखिरकार सोसल मेडिया पर आप लोग आई दिन कोई न कोई खबर सुनते ही रहते हैं सलमान भायजान के बारे में और ये भी सुनते हैं कि आखिरकार सलमान भायजान का एक नाम ही काफी है कोई भी फिल्म को सूपर डूपर हिट करने के लिए या कोई भी सोचल मेडिया पे तुफान लाने के लिए तो दोस्तो आखिरकार ये बात सच है जिसको लेकर मैं आप लोग को एक प्रूफ वताने जा रहा हूं और आखिरकार सल्मान भायजान के नाम एक और बड़े रेकॉर्ड जूर चुके हैं इसके बारे में आप लोग को मैं लाइप प्रूफ दिखाने वाला हूँ हेलो दोस्तो आप लोग का स्वागत है आपके चैनल राउंड वर्ड नियूज में अगर आप अगर आप डायाहड फैंस हैं उनको काफी अच्छे से प्यार करते हैं उनको पसंद करते हैं सपोर्ट करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें पहली बात आप लोग जानते हैं कि बॉलीवूड के कई सारे और भी सेलिविटी हैं जिन में सलमान भायजान अगर उनकी मुवी को लेकर कोई परमूशन करतेते हैं तो समझ लीजे उनकी फिल्म तो सूपर डूपर हीट हो नहीं है तो बिल्कुल इसी तरह से मैं आप लोग को बताना चाहूंगा सलमान भायजान का जलबा टिक टॉक पर किस तरह देखने को मिली है और उस सोचल मेडिया पर क्या रेकॉर्ड बना दिया है मैं आप लोग को लाइफ प्रूफ बताने वाला हूँ दोस्तों मैंने आप लोग को इससे पहले वी एक वीडियो बताया था जहां तक बनाया था टिक टॉक को लेकर जो सलमान भायजान के आकिरकार 8 बिलियन जहां तक उनके भ्यूज के रेकॉर्ड के बारे मैंने आप लोग को पॉइंट बताया था और आकिरकार अब जहां तक कह सकते हैं जो कुछ दिन सिर्फ 15 से 20 दिन हुए हैं और ये billion का record अब 15 billion पहुँच चुका है बिलकूल आप लोग सही सुने है 15 billion भ्यूज का record पहुँच चुका है टिक टॉक पर सलमान भायजान के नाम हैस्टेक सलमान खान आप लोग जाके सर्च करें और यह रिपोर्ट आप लोग लाइब भी देख सकते हैं मेरे स्क्रिंस पर भी और वहाँ पर भी आप लोग जाके देख सकते हैं तो दोस्तो इस तरह का रेकॉर्ड सलमान भायजान सोसल मेडिया के टिक टोक प्लिटफोन पर तुफान ला दिया है अगर सलमान भायजान का ओफीसियली चैनल भी वहाँ पर नहीं है तो इस तरह का जलबा देखने को मिल लगी है अगर सलमान भायजान का ओफीसियली चैनल टिक टोक पर रहता तो क्या होता इस पर आप लोग अपना अपना रियक्शन दे इस वीडियो को लाइक करें सेर करें